Projectile, what is projectile? तो जो इसकी रटने वाली डेफिनेशन है वो कह रहा है कि कर्व्ड पाथ फॉर्म्ड। कौन सा पाथ बनेगा? कर्व्ड पाथ। तो कह रहा है curved path formed when object throw in horizontal direction. Horizontal direction ये वाली, ठीक है, horizontal direction with an angle, किसी एंगल से फेंकूंगा, ठीक है, किसी भी एंगल से अगर मैं हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन फॉर एग्जांपल ऐसे मार्कर फेंक रहा हूं तो ये मार्कर ऐसे गिरेगा, तो ये जो पाथ फॉर्म्ड होगा ना इसी को हम that is बोलते हैं प्रोजेक्टाइल। क्या बोलते हैं हम? That is projectile. और ये जो पाथ होता है ना वो इसको हम बोलते हैं that is इसकी ट्रेजेक्टरी। क्या बोलते हैं इसकी? ट्रेजेक्टरी। ध्यान से देखना, यहाँ पर ये मुन्ना खड़ा है, मुन्ना को मैंने एक पत्थर दे दिया, पत्थर देके कहा कि इधर ये खड़ा है एक छोटू सा बच्चा, इसके ऊपर फेंक दे, इस छोटू से बच्चा खड़ा है इस पर फेंक दे, तो बड़ा दिमाग लगा के फेंकेगा कि इसका लग जाए, तो ये दिमाग लगाएगा, उसमें क्या करेगा, एंगल चेंज करेगा। मान लो इसे ऊपर फेंक दिया तो ऊपर तो फेंकेगा तो ये आके यहाँ गिर जाएगा, थोड़ा सा ऐसे फेंका तो यहाँ आके गिर जाएगा, मतलब एंगल वेरी कर रहा है, जिस एंगल से फेंकेगा उस एंगल पे चीज जाएगी। तो ये क्या करेगा कि ऐसे फेंकेगा तो डायरेक्ट इसके पास आ जाए, तो मैक्सिमम जो एंगल होता ना जिससे ऑब्जेक्ट जाएगी, मतलब मैक्सिमम जो हॉरिजॉन्टल होगी ना range, that is 45 degree. Theta अगर 45 डिग्री एंगल से फेंकेगा ना तो मैक्सिमम जाएगा, क्लियर है, मैक्सिमम जाएगा। 70 डिग्री ले लो, 80 डिग्री ले लो, 90 डिग्री ले लो, तो धीरे धीरे अंदर आने लग जाएगा। तो मैक्सिमम कितने एंगल पर जाएगा, दैट इज 45 डिग्री। यहां तक क्लियर है। तो बंदे ने फेंका और ये जो पाथ जितना भी बन रहा ना एंगल चेंज करने पर, दैट इज प्रोजेक्टाइल बोलते हैं इसको, क्लियर है। अब आप एरोप्लेन जा रहा है, एरोप्लेन से बम गिरा दिया, एरोप्लेन से क्या गिरा दिया, बम। तो बम जो गिराया ना ये एरोप्लेन, मान लो ये है देखती एरोप्लेन, एरोप्लेन से बम गिराया तो ये, तो ये जो होगा ना दैट इज, ये जो पाथ बनेगा ना इसको ये पैराबोलिक होगा। कौन सा होगा, पैराबोलिक इन नेचर, क्लियर है। कोई भी एक बड़ा टावर है, बड़ा टावर है, यहां से एक कोई छोटा लड़का खड़ा है और यहां पर एक शैतान बच्चा खड़ा है, इसने पत्थर गिरा दिया यहां पर इस पर, तो ये जो बना that is also parabolic in nature, clear है। तो प्रोजेक्टाइल को आपको मोटे तौर पर फंडा समझ में आ गया ना, मैक्सिमम कब होगा, that is 45 degree angle. Maximum range यहां से आप देखो, ये यहां से फेंका, ये है दैट इज हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, ये लाइन है वर्टिकल वेलोसिटी वाली, क्लियर है। इस थीटा एंगल पर ऑब्जेक्ट फेंकूंगा तो अलग-अलग एंगल पर अलग-अलग ऑब्जेक्ट का वो पूरा सिस्टम आएगा, ठीक है। तो यहां से मैक्सिमम यहां पर आकर फिर वापस ये कर्व चेंज हो रहा है, देखो ऐसे कर्व आके फिर जिस पॉइंट पर चेंज होता ना वहां पर होगी दैट इज मैक्सिमम हाइट, ये हो गई अपने मैक्सिमम हाइट। और यहां से जहां से फेंका और जहां पर ये जाके गिरा तो ये हो गई दैट इज रेंज, ये हो गई इसकी हॉरिजॉन्टल रेंज, क्लियर है। तो पूछा जाए कि मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रेंज कब आएगी, जब हमारा एंगल, जब हमारा थीटा 45 डिग्री होगा तब हमारी मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रेंज आएगी, क्लियर है, ठीक है। तो एंगल का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस एंगल से फेंकेंगे उसी एंगल से हमारी ऑब्जेक्ट गिरेगी, क्लियर है। तो स्टोन वाले एग्जांपल से समझा दिया, तो आई थिंक आपको प्रोजेक्टाइल का बेसिक फंडा क्लियर हो गया होगा, ठीक है। ये हो गया दैट इज मैक्सिमम हाइट, ये हो गया हॉरिजॉन्टल रेंज, ये थीटा डिग्री एंगल, और मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि थीटा एंगल का ही खेल है। और ये जो पाथ फॉर्म्ड होता है ना, जो प्रोजेक्टाइल पाथ, इसी को हम इसकी ट्रेजेक्टरी बोल देते हैं, क्लियर है। Thank you so much, channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।